Hello students, आज हम preposition की फोर्थ वीडियो लेके आए हैं। इसमें हम पढ़ेंगे अबव का यूज़ कहाँ होता है, अबव का यूज़ कहाँ होता है, ओवर का यूज़ कहाँ होता है और अपॉन का यूज़ कहाँ होता है। ये चीज़ें हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था among and amongst, between, between, among, amongst का यूज़ कहाँ हुआ, बिसाइड एंड बिसाइड्स का यूज कहाँ हुआ होता है। ये हम विद रूल पढ़े थे लास्ट वीडियो में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। ओके, सो आज हम अबव के बारे में पढ़ने वाले हैं। So let's begin. Use of above. Above का यूज़ कहाँ होता है? अबव का मतलब क्या होता है? ऊपर, यानी कि हायर देन की बात कर रहा है, सबसे ऊपर की बात कर रहा है। सब तो यहाँ पे अबव का प्रयोग क्या कह रहा है? रूल नंबर 1 कह रहा है कि अबव का प्रयोग ऊपर यानी कि हायर देन ओवर के अर्थ में सामान्यतः होता है। मतलब अबव का मतलब भी होता है ऊपर, बट किसके ऊपर? ओवर के ऊपर, हायर देन, ओवर के ऊपर जो चीज़ें लग जाएंगी वहाँ पे हम अबव का यूज़ करेंगे। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। The kites rose above the clouds. अब यहाँ पे जो काइट है, जो पतंग है, वो कहाँ चली गई है, कहाँ उड़ी है, कहाँ उड़ रही है? वो क्लाउड के ऊपर उड़ रही है। क्लाउड से कंपैरिजन कर रहा है कि क्लाउड, और क्लाउड क्या होता है? सबसे ऊपर होता है, हायर देन होता है, हायर होता है। तो इसके लिए हम क्या लगा देंगे, ऊपर क्या लगाएंगे? अबव का यूज़ करेंगे कि जो क्लाउड, जो काइट है ये कहाँ उड़ रहा है? क्लाउड के ऊपर उड़ रहा है। तो इसके लिए क्या लगा देंगे? अबव। अब दूसरा एग्जाम्पल क्या कह रहा है? The aeroplane is flying above the cloud. मतलब एरोप्लेन जो है वो क्लाउड के ऊपर उड़ रहा है। अब यहाँ पे क्लाउड की बात कर दिया है, क्लाउड के ऊपर यानी कि सबसे ऊपर की बात कर रहा है, तो यहाँ पे हम अबव का यूज़ कर लेंगे। ओके, तो कोई चीज़ जब यहाँ पे ऊपर की बात हो रही हो, यानी कि सरफेस से ऊपर की बात अगर हो रही हो, तो वहाँ पे हम अबव का यूज़ करेंगे। ओके, तो यहाँ पे जो एरोप्लेन है वो क्लाउड के ऊपर, बादल के ऊपर उड़ रहा है, सरफेस से हटके है, सरफेस से बहुत ऊपर की बात कर रहा है, तो हम यहाँ पे अबव का यूज़ करेंगे। रूल नंबर 2 क्या कह रहा है? अबव का प्रयोग मोर देन इन नंबर और क्वांटिटी, यानी कि संख्या या मात्रा में अधिक के अर्थ में होता है। यहाँ पे क्या कहा? There are above 50 students in the class. मतलब क्लास में 50 से भी अधिक छात्र हैं। मतलब 50 क्या है? एक एवरेज है, कितना छात्र क्लास में, कक्षा में होना चाहिए। अब इससे अधिक छात्र हो गए तो हम क्या लगा देंगे? अबव लगा देंगे। ओके, ओके, तो यहाँ पे क्या कह रहा है, there are above 50 students in the class, मतलब जो वर्ग में क्लास में कितने स्टूडेंट्स डेली आते हैं, 50। अब 50 से कभी स्टूडेंट्स अधिक आ गए, ज़्यादा आ गए, तो वहाँ पे अधिक के लिए हम क्या लगा देंगे, अबव का यूज़ करेंगे। ओके, जैसे her expenses are above her means, मतलब उसका जो खर्च है ना उसके आमदनी से अधिक है। कोई चीज़ अधिक अगर हो रहा है, जितना एवरेज है उससे भी अधिक अगर आ रहा है, तो वहाँ पे हम अबव का यूज़ करेंगे। जैसे कोई एग्ज़ाम हम देने जा रहे हैं और उसमें एक है कि 35 नंबर पे हमको पासिंग मार्क्स है। अब हमने क्या कर दिया, हम 50 नंबर ले आए, तो हम अधिक ले आए हैं, तो यहाँ पे हम अधिक के लिए क्या लगा देंगे, अबव का यूज़ करेंगे। ओके, रूल नंबर थर्ड पे चलते हैं। अबव का प्रयोग से परे यानी कि सुपीरियर टू के अर्थ में होता है, मतलब कोई चीज़ से परे। जैसे Sudhir ji a publisher above suspicion, मतलब जो सुधीर जी हैं वो संदेह के परे एक पब्लिशर हैं। संदेह के परे मतलब किसी चीज़ से परे, जैसे कहते हैं ना ये बात मेरे से परे है, तो यानी कि मतलब संदेह से परे कोई चीज़ की अगर बात हो रही है, सुपीरियर की बात हो रही है, तो वहाँ पे भी हम क्या लगा देंगे, अबव का यूज़ करेंगे। Sudhir ji a publisher above suspicion, मेरे संदेह से भी ज़्यादा वो क्या है, एक पब्लिशर है। मेरे संदेह से मतलब जितना मैं सोच नहीं सकता उससे अधिक वो एक पब्लिशर है। तो यहाँ पे भी हम क्या यूज़ करेंगे, परे के लिए अबव का यूज़ करेंगे। ओके, रूल नंबर 4 क्या कह रहा है, अबव का प्रयोग लेवल बताने के लिए होता है। जैसे सी लेवल बताता है, सी लेवल बताने के लिए वहाँ पे हम अबव का यूज़ कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल है, Mount Everest is 8850 metres above sea level, यानी कि जो माउंट एवरेस्ट है वो क्या है, माउंट एवरेस्ट क्या है, वो समुद्र तल से 8850 मीटर ऊपर है। तो यहाँ पे एक सी लेवल बता रहा है, एक लेवल बता रहा है, तो लेवल बताने के लिए भी हम क्या यूज़ करेंगे, अबव का यूज़ करेंगे। ओके, तो यहाँ था अबव, इतना ही रूल था अबव का यूज़। अबव का यूज़ कहाँ कहाँ करेंगे, एक रिवीजन ले लेते हैं। के ऊपर मतलब ऊपर, जो सबसे ऊपर हो वहाँ पे हम अबव का यूज़ करते हैं। रूल नंबर 2 क्या कह रहा था कि more than in number, number की अगर बात हो रही हो क्लास में, मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि क्लास में 50 से अधिक छात्र, कहीं अधिक की बात हो रही हो, तो वहाँ पे हम क्या लगाएंगे, अबव का यूज़ कर लेंगे। चाहे वो क्वांटिटी में भी हो तो हम अबव का यूज़ करेंगे। आगे क्या कह रहा है कि से परे कोई बात हो, से परे कोई चीज़ हो, सुपीरियर टू हो, तो उसके अर्थ में भी हम अबव का यूज़ करते हैं। लेवल बताने के लिए भी अगर कोई लेवल बताया जा रहा है, जैसे सी लेवल बताया जा रहा है, तो वहाँ पे भी हम अबव का यूज़ करेंगे। अब हम आएंगे यूज़ ऑफ ओवर। ओवर का यूज़ हम कहाँ कर सकते हैं।
रूल नंबर 1 क्या कह रहा है, ओवर का प्रयोग के ऊपर, मतलब यहाँ पे क्या कह रहा है कि टच करते हुए के अर्थ में होता है। मतलब ओवर का प्रयोग इसका मतलब भी होता है कोई चीज़ के ऊपर और वो टच कर रही हो तो हम यहाँ पे ओवर का यूज़ कर सकते हैं। जैसे please spread the cloth over the table, मतलब क्लॉथ को क्या कर दो, टेबल पर स्प्रेड कर दो। तो टेबल पर क्लॉथ को अगर हम स्प्रेड करेंगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं टच होगा, स्पर्श करेगा, टच होगा, तब भी हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, ओवर का यूज़ करेंगे। ओके, रूल नंबर 2 क्या कह रहा है, ओवर का प्रयोग के ऊपर। यहाँ पे अब ये ऊपर का तो है मतलब, बट यहाँ पे ये टच नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे भी हम क्या लगाएंगे, ओवर का यूज़ करेंगे। जैसे the clouds are over my heads, जो क्लाउड है वो कहाँ है, मेरे सिर के ऊपर है, तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, ओवर का यूज़ करेंगे। यहाँ पे देखिए दूसरा रूल, दूसरा example, the plane is flying over the town. अभी हमने क्या पढ़ा था, plane is flying above the cloud, aeroplane था, plane is flying above the cloud की बात कर रहा था। किसकी बात कर रहा था, क्लाउड की। अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि plane is flying over the town, मतलब जो प्लेन उड़ रहा है वो टाउन के ऊपर उड़ रहा है। और यहाँ पे क्या कह रहा है कि plane is flying above the cloud, जो प्लेन उड़ रहा है वो क्लाउड के ऊपर उड़ रहा है। तो यहाँ पे हम कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ ओवर कहाँ अबव, दोनों ही। तो यहाँ पे टाउन जो है, जब हम कोई सरफेस से ऊपर की बात करते हैं, सरफेस से जुड़ा हुआ हो और उससे थोड़ा ऊपर हो, तो वहाँ पे हम ओवर का यूज़ लगाएंगे। और जब हम क्लाउड की बात करेंगे, क्लाउड से भी ऊपर कोई चीज़ उड़ रही है, तो वहाँ पे हम अबव का यूज़ करेंगे। तो टाउन जो है वो सरफेस से जुड़ा हुआ है, है ना, टाउन जो है वो सरफेस से जुड़ा हुआ है, तो यानी कि सरफेस, टाउन के ऊपर कोई चीज़ उड़ रही है, सरफेस से जुड़ी हुई है बट टाउन के ऊपर है, तो वहाँ पे हम ओवर का यूज़ करेंगे। और क्लाउड की बात करें तो क्लाउड तो सबसे ऊपर होता है, उसके ऊपर अगर कोई चीज़ उड़ रही है तो अबव की बात करेंगे, जैसे हायर देन की बात हो रही है। ओके, रूल नंबर 3 पे चलते हैं। ओवर का प्रयोग ऑल ओवर यानी कि सभी जगह के अर्थ में होता है। हम कहते हैं ना सभी जगह की अगर बात हो रही है तो वहाँ पे हम ओवर का यूज़ करेंगे। जैसे English is spoken all over the world, मतलब इंग्लिश बोली जाती है पूरे संसार में, पूरे संसार में बोली जाती है, पूरे वर्ल्ड में बोली जाती है इंग्लिश। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, ऑल ओवर का मतलब है every part of the world, मतलब संसार के प्रत्येक भाग में इंग्लिश बोली जाती है। एवरी पार्ट मतलब प्रत्येक हिस्से में, दुनिया के प्रत्येक हिस्से में इंग्लिश बोली जाती है। तो इस टाइप का अगर आ रहा है तब भी हम ऑल ओवर का यूज़ करेंगे, मतलब सभी जगह में, दुनिया की सभी जगहों पर इंग्लिश बोली जाती है। हम कहते हैं ना ऑल ओवर the world, तो इस कंडीशन में भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। इसका मतलब हुआ सभी जगह।
जैसे he has friends all over the country, मतलब उसके जो दोस्त हैं ना वो पूरी दुनिया में है। तो ऑल ओवर का मतलब क्या होता है, every part of a country, मतलब कंट्री के प्रत्येक हिस्से में उसके दोस्त हैं, कंट्री के सभी जगह में उसके दोस्त हैं। तो यहाँ पे हम ऐसे कंडीशन में क्या लगाएंगे, ऑल ओवर लगाएंगे। रूल नंबर 4 पे आते हैं। ओवर का प्रयोग मोर देन के अर्थ में होता है। मोर देन मतलब से अधिक, से अधिक के अर्थ में होता है। जैसे मिस्टर गांगुली is over 40, मतलब मिस्टर गांगुली की जो उम्र है वो 40 वर्ष से अधिक है। तो यहाँ पे हम ओवर का यूज़ करेंगे, मतलब उनकी जो एज है वो 40 वर्ष से अधिक है, तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, ओवर का। His income is not over his expenses, उसकी आमदनी उसके खर्चे से अधिक नहीं है, तो यहाँ पे भी हम ओवर लगाएंगे। अभी यहाँ पे भी अबव लगा था, तो यहाँ पे आप अबव भी लगा सकते हैं और ओवर भी लगा सकते हैं। Okay, rule number 5, over का प्रयोग टू बी ओवर, समाप्त होने के अर्थ में होता है। टू बी ओवर यानी कि कोई चीज़ एंड होना, समाप्त होना, उसके अर्थ में भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। जैसे the college is over at 4 PM, जो कॉलेज है वो 4 बजे शाम में समाप्त हो जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, ओवर। कहते नहीं ओवर हो गया है, कोई चीज़ टाइम ओवर हो गया, हम हमेशा बोलते हैं ना टाइम ओवर हो गया, मतलब टाइम ख़त्म हो गया है। कोई चीज़ ख़त्म होने की, समाप्त होने के लिए भी हम क्या लगाते हैं, ओवर का यूज़ करते हैं। रूल नंबर 6, ओवर का प्रयोग एक छोर से दूसरे छोर या आर पार के अर्थ में होता है। ओवर का प्रयोग कहाँ होता है, एक छोर से दूसरे छोर या फिर आर पार के अर्थ में होता है। जैसे यहाँ पे हमने कह दिया there is a bridge over the river, मतलब एक ब्रिज है, रिवर के ऊपर एक ब्रिज है, तो यहाँ पे रिवर के ऊपर ब्रिज है ना, तो यहाँ पे ओवर का लगा देंगे। बट यहाँ पे क्या कह रहा है, अक्रॉस का प्रयोग भी इस अर्थ में होता है। There is a bridge across the river, मतलब नदी के पास क्या है, एक ब्रिज है, नदी के पास ही, नदी के पार, नदी के एक पार क्या है, ब्रिज है। तो यहाँ पे ये पार का अर्थ निकाल रहा है कि नदी के एक पार क्या है, ब्रिज है। और यहाँ पे क्या निकाल रहा है, रिवर के ऊपर एक ब्रिज है। जैसे हमने बोल दिया, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, the bridge was built, built है यहाँ पे, built over the river, over the river, मतलब ब्रिज, जो ब्रिज बनाई जा रही है वो कहाँ बनाई जा रही है, रिवर के ऊपर बनाई जा रही है। तो है तो उस रिवर के ऊपर है, तो यहाँ पे रिवर जो है, यहाँ पे जो नदी है, नदी के ऊपर बनाई जा रही है ना, तो सरफेस से ऊपर यहाँ पे ओवर का लग गया, तो यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, ओवर, यानी कि सरफेस से ऊपर बन रही है ब्रिज, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, ओवर लगाएंगे।
ओके, और ओवर का यूज़ हम कहाँ कर सकते हैं? और ओवर का यूज़ कोई चीज़ कवर हो या होल सरफेस को कोई चीज़ कवर कर रही हो तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करेंगे। जैसे कोई होल सरफेस है और उसको कोई चीज़ कवर कर रही हो तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करेंगे। जैसे एग्जांपल ले रहे हैं, put a blanket, यहाँ पे हम डैश करते हैं the baby, तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, ओवर the baby लगाएंगे। Put a blanket over the baby मतलब ब्लैंकेट को क्या करो, बेबी पर पुट कर दो, रख दो, उड़ा दो जिसको बोलते हैं। तो पूरा कवर करना, बेबी को पूरा कवर करना, तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करेंगे। मतलब अब ये मैटर नहीं करता कि वहाँ पे फिजिकल कांटेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये मैटर नहीं करता, बस हम होल सरफेस को क्या कर रहे हैं, कवर करना, वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करेंगे। और कोई चीज़ ऊपर हो तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करेंगे। ओके, तो एक छोर से दूसरे छोर या आर पार हो तो हम वहाँ पे भी ओवर का यूज़ करेंगे। अक्रॉस का भी वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे बताया हुआ है। तो ब्रिज जो है वो नदी के पार है, इस पार है, तो अक्रॉस का यूज़ करेंगे। ओके, और नदी के ऊपर है, बन रही है ब्रिज, तो वहाँ पे हम ओवर का यूज़ करेंगे। अक्रॉस का प्रयोग के उस पार के अर्थ में भी होता है। जैसे my uncle live just across Ashok Rajpath, मतलब मेरे जो चाचा जी हैं वो अशोक राजपथ के ठीक उस पार रहते हैं। कोई चीज़ किसी के पार रहना तो वहाँ पे हम अक्रॉस का यूज़ करते हैं। ओके, रूल नंबर 7 पे चलते हैं। ओवर का प्रयोग इन एक्सेस यानी कि अत्यधिक के अर्थ में भी होता है। अत्यधिक का अर्थ मतलब यहाँ आवश्यकता से कोई चीज़ अधिक हो। जैसे हमने कह दिया ओवर ईट बहुत कर रहे हो, तो हमको जितना खाना चाहिए उतना ना खा के हम क्या कर देते हैं, ओवर ईट कर लेते हैं, तो वहाँ पे भी हम ओवर का यूज़ करते हैं। मतलब आवश्यकता से अधिक हमने खाना खा लिया तो हम क्या करेंगे, बोलते हैं ओवर, अरे मैंने आज ओवर ईटिंग कर लिया, हम लोग ऐसे बोलते हैं कि ओवर ईटिंग, तो वहाँ पे ओवर हम यूज़ कर लेते हैं। कोई चीज़ आवश्यकता से अधिक जब हम करने लग जाते हैं तो ओवर का यूज़ करते हैं। तो वहीं पे ये चीज़ बता रहा है कि ओवर का प्रयोग इन एक्सेस के मात्रा में भी होता है, इन एक्सेस के अर्थ में भी होता है। जैसे he over works in the factory, वह फैक्ट्री में ओवर मतलब ओवर अधिक काम करता है, मतलब सबसे ज़्यादा काम करता है, वो कारखाने में अत्यधिक काम करता है, अर्थात शक्ति से ज़्यादा काम करता है, जितना उसको काम करना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा ये ओवर वर्क करता है। My father overtook me, मेरे पिताजी एकाएक मेरे पीछे से, सॉरी एकाएक पीछे से मेरे पास आ पहुँचे। तो वही चीज़ यहाँ पे बता रहा है कि कोई चीज़ हो आवश्यकता से अधिक हो, जितनी नीड है उससे अधिक हम काम अगर कर रहे हैं तो अत्यधिक हो गया, एक्सेस हो गया, तो वहाँ पे हम ओवर का यूज़ लगाएंगे।
ऐसे कुछ वर्ब्स हैं जिनके आगे ओवर जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन कर देता है। जैसे ओवर प्लस वर्ब यहाँ पे जुड़ा, इसका मतलब क्या हुआ, ओवर ईट। ईट में हमने ओवर अगर जोड़ दिया उसके पहले तो यानी कि आवश्यकता से अधिक खाना। अभी हमने बताया ना कि ओवर ईट, जब हम अपनी नीड से ज़्यादा खाना खा लेते हैं तो हम कहते हैं ना ओवर ईट कर लिए हैं। ओवर वाइज मतलब आवश्यकता से अधिक। अगर किसी को बोलना हो कि ज़्यादा चतुर मत बनो, ज़्यादा ओवर वाइज मत बनो, चालाक मत बनो। ओवर ड्रा, जमा की गई राशि से अधिक निकालना। एक होता है ड्रॉ, मतलब हम निकालते हैं पैसे, जमा कर देते हैं और हम ड्रॉ करते रहते हैं। बट अगर जितनी जितनी नीड है उतनी ड्रॉ कर रहे हैं तब तो ठीक है, नीड से ज़्यादा हम अगर निकाल रहे हैं तो हम कहते हैं ना ओवर ड्रॉ मत करो। और भीड़ हो गई तब तो ठीक है, लेकिन आवश्यकता से अधिक भीड़ हो तो हम कहते हैं ना ओवर क्राउड ना करो। तो ये चीज़ है, मतलब आवश्यकता से अधिक भीड़ कर लगाना, ओवर क्राउड। ओके, अब हम यहाँ पे पढ़ेंगे यूज़ ऑफ अपॉन। ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा सा है, हम पढ़ेंगे। अपॉन का मतलब भी होता है ऊपर, बट मोशन करते हुए कोई चीज़ ऊपर जा रही हो। अपॉन का प्रयोग थिंग्स इन मोशन, मतलब वस्तुएं जो थिंग्स हैं वो गति में हो, मतलब कोई चीज़ क्या कर रहा हो, किसी के ऊपर जा रहा हो बट गति में जा रहा हो। जैसे जो बिल्ली है वो चूहे पर कूद गई, चूहे पर कूद गई तो मोशन करते हुए उसके ऊपर गई ना, तो यहाँ पे हम अपॉन का यूज़ कर लेंगे। किसका यूज़ करेंगे? अपॉन का। जैसे हमने कह दिया the cat jumped the rat, तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, मतलब बिल्ली जो है वो चूहे के ऊपर कूद गई, तो यहाँ पे हम अपॉन का यूज़ करेंगे। ऊपर, अब ऊपर के लिए हम ओवर नहीं लगा देंगे क्योंकि यहाँ पे वो उसके ऊपर कूदना टच भी हो रहा है और प्लस वो क्या कर रहे हैं कि गति में, मोशन में है। कोई चीज़ जब मोशन में किसी के ऊपर जा रही हो तो वहाँ पे हम क्या लगाएंगे, टच कर रहा हो तो वहाँ पे हम अपॉन का यूज़ करेंगे। ओके, जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया हुआ देख लेते हैं। The dog sprang upon the table, मतलब जो कुत्ता है वो टेबल के ऊपर उछल पड़ा। टेबल है और कुत्ता यहाँ से इसके ऊपर उछल पड़ा, तो मतलब यहाँ से मोशन करते हुए इस पे आ रहा है और इस पे आ गया है, तो यहाँ पे हम ऊपर के लिए क्या लगाएंगे, अपॉन लगाएंगे। ओके, यहाँ से मोशन करते हुए आ रहा है, देखिए ये टेबल है और कुत्ता है यहाँ पे, तो यहाँ से ये मोशन करते हुए इस पे आ गया तो यहाँ पे अपॉन लगेगा। बट यहाँ से मोशन करते हुए इधर आ गया और इसको टच नहीं किया, इधर आ गया तो ओवर लगेगा यहाँ पे। ओके, मोशन करते ओवर भी मोशन वाला ही रहता है। मोशन मतलब मोशन करते हुए ये इसे टेबल को छोड़ के ऐसे करके यहाँ से इधर आ गया, टेबल को पार कर गया बट टच नहीं किया, कूद गया इसके ऊपर, तो यहाँ पे हम ओवर लगाएंगे। बट यहाँ से इसके ऊपर आ गया तो अपॉन लगाएंगे।
The lion sprang upon the prey, मतलब जो शेर है वो अपने शिकार पर उछल पड़ा, कूद गया। तो शिकार पर यानी कि टच कर गया और आके इस पर टच कर गया, मोशन करते हुए आ रहा है, तो हम अपॉन का यूज़ करेंगे। ओके, मतलब चीज़ें हैं जो गति में हो, किसी के ऊपर जा रही हो, जैसे बिल्ली चूहे पर कूद गई, तो वहाँ पे हम क्या लगाएंगे, अपॉन लगाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो इतना ही रहने देते हैं। इसमें हमने पढ़ लिया है ओवर का यूज़ कहाँ होगा, अबव का यूज़ कहाँ होगा, अपॉन का यूज़ कहाँ होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे और भी preposition के इंपॉर्टेंट रूल। ओके, आपने अब अगर इसका फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.